श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय। श्री निजानंद स्वामी की, श्री प्राणनाथ प्यारे की जय।
ताथे वर्णन क्यों करूँ किन विध कहूँ सिनगार। ए शोभाक सूरत की काहू वार न पार शुमार।
काहूँ वारन पार सुमार। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की। श्री राज्य की शोभा का कोई पारावार नहीं है, ये बात बताई जा रही है। झूठी जुआ के शब्द सो और मायने लेना बक्का। वैसे बोलने वाली जिह्वा ये भी झूठी है और इससे निकलने वाले शब्द हैं वो भी उसी प्रकार के ही हैं। तो उनसे अखंड परमधाम का अर्थ समझना वो बड़ा मुश्किल होता है। इसलिए परमधाम का अथवा परमधाम के स्वरूपों का वर्णन नहीं हो सकता। जो सौर की जिहा का इल्म में यदि हम ब्रह्म ज्ञान तारतम ज्ञान से विचार करते हैं और हमें विवेक प्राप्त होता है तो कछु पाइए गुज छिपा, तो थोड़ा बहुत उसकी गूढ़ बातें थोड़ी बहुत समझ में आती है, बाकी सामान्य रूप से समझ में नहीं आती है। इल्म होवे हक का और हुक्म देवे सहूर, ज्ञान भी ब्रह्म का हो, पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का दिया हुआ, और उनके आदेश से विवेक भी प्राप्त हो जाए। होए जागृत रूह वाहिदत, तब अद्वैत भूमिका के आत्मा है वो जागृत हो सकती है। तब कछु पाइए नूर जहूर, तो कभी थोड़ा बहुत प्रकाश उसका परमधाम का मतलब थोड़ी सी छींटें भी प्राप्त होगी, उस तरह से थोड़ा सा प्रकाश उसमें से प्राप्त होगा। ए सुपन देह पांच तत्व की वस्त्र भूषण उपले ऐसे हैं। तो ये देह है स्वप्न का और वो पांच तत्वों का है, वही भी पांच तत्व स्वप्न के। वस्त्र भूषण उपले ऐसे हैं, वस्त्र और आभूषण तो उसके ऊपर पहने हुए वो उससे भी घटिया क्वालिटी के हैं। शरीर से वस्त्र आभूषण घटिया है। अरस रूह सूरत को और परमधाम के आत्मा के परमधाम के स्वरूप का वर्णन करना है। मोह का पहनावा क्या कहे, मोह का कहते हैं, यहाँ तो ऐसे विद्वान दे दिया, तो यहाँ प्रामाणिक रूप से ये कहने का तात्पर्य है। तो परमधाम के स्वरूप का प्रामाणिक रूप से उनका पहनावा कैसा है वो बताया नहीं जा सकता, ऐसा ही है बोल करके नहीं कह सकते। रूह सूरत नहीं तत्व को जो वस्त्र पहन उतारे। तो आत्मा का स्वरूप ऐसा नहीं है जैसे पांच तत्व का स्वरूप है जो वस्त्र पहन उतारे। जैसे पांच तत्व का स्वरूप ये देह है, इसमें तो वस्त्रों को पहनना उतारना चलता रहता है। नूर को नूर जो नूर है, कौन तिन को सिनगारे। अब ये जो परमधाम के स्वरूप कैसे हैं, अक्षरातीत धामधनी का स्वरूप है, अक्षरातीत धामधनी और उनका, उनका, उनके अंग, अंगभूता श्यामा जी और उनके अंग स्वरूप ब्रह्मात्माएं हैं, तो उनका, उनको कौन श्रृंगार कर सकता है? तो उनके तो वस्त्र पहनना उतारना तो ये हो ही नहीं सकता। वो तो प्रकाश का भी प्रकाश, प्रकाश का भी प्रकाश है, तो ऐसा है। पहले दृढ़ करह का सूरत ए अंग किन नूर के। पहले ये निश्चित कर लो कि परमधाम का स्वरूप है वो कौन सा दिव्य है और वो प्रकाशमय स्वरूप है, तो वो कैसा स्वरूप है वो पहले से दृढ़ कर लो। दुनिया के स्वरूप की तरह से नहीं है, दुनिया में जो प्रकाश निकलता है उस प्रकार से नहीं है, परमधाम का इससे भिन्न है। हक जात के निश्वती बका मोमिन समझे। तो हक जात के निश्वती, तो परमधाम हक जात कहने से परमात्माएं भी होती है और परमधाम की वस्तुएं भी होती है। तो परमधाम की आत्मा के संबंधी कहने से उसकी सुरता जो दुनिया में आई है तो वो बक्का मोमिन समझे ए, तो वो ब्रह्मात्माएं हैं, अखंड की बातों को थोड़ी बहुत समझ सकती है। नूर शोभा नूर जहूर और न शोभा इत। दुनिया में अलग प्रकार का स्वरूप होता है, परमधाम में क्या है? नूर शोभा नूर जहूर, सो वो प्रकाश की शोभा है और प्रकाश की चमक है। और न शोभा इत, वो, वो प्रकाश परमधाम का है, तो दूसरे से प्रकाशित करना पड़े ऐसा नहीं है वहाँ पर। देखो अरसतन अकल ए स्वरूप वायदत, तो परमधाम के तन पर आत्मा को जरा सा अकल लगा करके देखो अथवा तो परमधाम की आत्मा की बुद्धि से विचार करो तो पता चलेगा ये स्वरूप बाह्य दत्त, ये तो अद्वैत भूमिका के स्वरूप हैं। तो दुनिया में और उसमें बड़ा अंतर है। नाजुकी इन स्वरूप की और अति कोमलता, इन स्वरूप की नाजुकी कहने से ये भी कोमलता ही है, किंतु कोमलता और उसके लिए कच्चापन, जैसे छोटा बालक होता है तो उसके शरीर में कोमलता भी होती है, लेकिन ज़्यादा वो नाजुक होता है और वो उसको क्या बोलेंगे, बहुत कच्चा, कलीलो बोलते हैं ना, तो उस प्रकार से ये बहुत कच्चा, तो उसके लिए नाजुक शब्द का प्रयोग किया है। नाजुकी इन स्वरूप की और अति कोमलता, कोमलता भी बहुत ज़्यादा है और तो बहुत ही उसमें क्या बोलेंगे, बहुत कच्चापन भी है। सो इन अंग जुआ क्या कहे, नूर जमाल सूरत बका। ये नश्वर देह अथवा नश्वर जिह्वा के द्वारा, नश्वर देह की जिह्वा के द्वारा उसके विषय में हम क्या कह सकते हैं। नूर जमाल सूरत बका, ये तो अखंड स्वरूप है नूर जमाल। तो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का ये पूरा पूरा तेज पुंज उसी प्रकाश का स्वरूप है, इसलिए उसका वर्णन नहीं हो सकता। जैसी स्वरूप की नाजुकी तैसी शोभा सलूक, जैसे परमधाम के स्वरूप में चमक है, नाजुकी, एकदम कच्चापन, कच्चापन कहने से ऐसे टूट जाए ऐसा नहीं है, लेकिन देखने में ऐसा लगता है। तैसी शोभा सलूक, जैसे कोमलता है और उसी प्रकार से तो उनकी शोभा सुंदरता भी है। चकलाई तो सुंदरता में भी वो चमक है, तो चारों तरफ हो दिल देखना होए टुक टुक, ऐसे दृश्य को देख करके दिल अभी तक टुकड़े टुकड़े क्यों नहीं हो रहा है। तो इस ऐसे स्वरूप का चिंतन किया वो दृष्टिगोचर हुए अथवा अंतर की दृष्टि से भी, तो भी आ, ये दिल आत्मा इस शरीर से अलग हो जानी चाहिए। आशिक अपने शौक को विध विध सुख चाहे, अनुरागिणी आत्माएं होती है तो वो अपने शौक से, तो उनको बड़ी चाह होती है, तो उससे अलग अलग प्रकार का सुख लेना चाहती है। यद्यपि परमधाम अद्वैत भूमिका है तो उसमें एक के मन में एकात्म भाव है, तो एक के मन में कुछ आया तो दूसरे में भी आएगा, फिर भी सब कुछ न कुछ अलग अलग तरीके से भी चाह सकते हैं। विध विध सुख चाहे इसके लिए कहा। सोई विध विध रूप स्वरूप के नई नई लज्जत लहे, तो इसलिए वो अलग अलग स्वरूप का नया नया आस्वादन भी प्राप्त करती। जैसे उनके अंदर चाहना होती है तो अक्षरातीत धामधनी समझते हैं और फिर उसी प्रकार का स्वरूप प्रकट कर देते हैं। दिल रूहें बारह हजार को रूप नए नए चाहे दम, तो बारह हजार ब्रह्मात्माओं का दिल है तो वो अक्षरातीत धामधनी का स्वरूप में क्षण क्षण में कुछ न कुछ नवीनता देखना चाहती है। दे चाया स्वरूप सवन को इन विध कादर कसम, तो पूर्ण ब्रह्म परमात्मा भी समर्थ हैं, इसलिए वो जैसे चाहते हैं उसी प्रकार से उनको उस दर्शन भी दे देते हैं उनकी चाहना के अनुरूप। रूहें दिल सब एक ही नए नए इश्क तरंग, तो ऐसे तो ब्रह्मात्माओं का दिल तो एक ही है, एक दिल ही कह देते हैं, एक आत्मभाव है, फिर भी नए नए इश्क तरंग, तो प्रेम में नूतन तरंगें होती है, तो प्रेम की तरंगें हैं क्षण क्षण में बढ़ती हुई दिखाई देती है, इसलिए सबको अलग अलग चाहना भी हो सकती है। पिए प्याले फेर फेर माओ माए करे प्रेम जंग, तो वे अक्षरातीत धामधनी जैसे जैसे प्रेम का पान करवाते हैं ऐसे ऐसे प्रेम के प्याले वो पीती हैं और परस्पर तो वो द्वंद्व करती है, मतलब स्पर्धा करती हो, जैसे वो ज़्यादा सुख पाने के लिए परस्पर स्पर्धा करती हो, इस प्रकार का भी लगता है। ये बारीक बातें अरश की, किंतु वो परमधाम की बातें बड़ी सूक्ष्म हैं। दुनिया के हिसाब से कोई कंपटीशन हो, ईर्ष्या द्वेष की भावना हो, ऐसी जरा भी नहीं है। परमधाम में तो प्रेम ही प्रेम है। बिना मोमिन न जाने कोई, ब्रह्मात्माओं के अतिरिक्त इस रहस्य को कोई समझ नहीं पाता है। मोमिन भी सो जान ही जाको आई फजर खुशबू खुशबोए, तो ब्रह्मात्मा भी वही जान सकते जिनको फजर की खुशबू सुगंध प्राप्त हुई है। कहने का तात्पर्य, ब्रह्मज्ञान के प्रभात में जो जाग गई है तो उनको ही ये सब ख्याल होगा, हर किसी को नहीं होगा। जो कछु विचार सके पशु पंखी नंग बन, तो परमधाम की जो भी वस्तु है, पशु पक्षी हो, वहाँ के रत्न हो, वन वृक्ष वगैरह हो, शोभा वाणी कोमल, उनकी शोभा, उनकी उनकी वाणी, उन कोमलता, खुशबू रंग रोशन, उनमें से निकलने वाले खुशबू है, उनका रंग है, और उन उनकी अलग अलग प्रकार की चमक है। तो ये बहुत सी चीज़ें हैं। मैं नरमाई एक फूल की जोड़ देखी रूह देह संग, परमधाम के बाग में से किसी पुष्प को और ब्रह्मात्माओं के शरीर के साथ में उसकी तुलना करके देखा क्यों जुड़े जिमी सोहबती सोहबत जाता हक अंग। तो पुष्प वगैरह तो परमधाम की भूमि के साथ जुड़ी हुई है, जुड़े हुए हैं, और ब्रह्म आत्मा है वो तो राज्य के साथ जुड़ी हुई है, तो इसमें भी फर्क है। तो दोनों में अंतर है, उसमें एक रूपता नहीं दिखाई देगी, क्योंकि श्री राज जी, श्यामा जी, ब्रह्मात्माएं, उसके बाद धाम परम धाम है और उसमें से उगा हुआ पुष्प है। तो इसीलिए ब्रह्मात्माओं की बराबरी तो कोई परमधाम की दूसरी वस्तुएं भी नहीं कर सकती है, ये कहना चाह रहे हैं। क्यों कर आवे बराबरी खाबंद और खिलौने, खाबंद और खिलौने उनकी बराबरी कैसे हो सकती है? जो परमधाम की वस्तुएं हैं वो तो खिलौने की भांति है, तो उनके खाबंद तो ब्रह्मात्मा भी उनके खाबंद है, ब्रह्मात्माओं के खाबंद अक्षरातीत धामधनी है। तो स्वामी और वो वहाँ की और वस्तुएं और उनके स्वामी दोनों में थोड़ा फर्क है। ये मोह का, का क्या विचार ही, इसको प्रामाणिक रूप से विचार करके क्या कर सकते हैं, क्या बता सकते हैं? तो इसको जांच करके जांच ही नहीं सकते हैं। जाहिर तफावत इनमें, इनमें स्पष्ट रूप से अंतर है। इसलिए ये मोह का, का तात्पर्य केवल ये विद्वान ऐसा नहीं है, प्रामाणिक जचा हुआ इस तरह से है। तो यदि उसको प्रामाणिक रूप से देखें तो इनमें स्पष्ट रूप से तफावत है। एक चीजें कई सब अरस की लीजिए माहे सहोर कर, परमधाम की एक बात को लेते हैं और उस पर विचार करके देखते हैं तो एक खिलौने रूहन के नई खाबंद बराबर। तो परमधाम की वस्तुएं ये ब्रह्मात्माओं के भी खिलौने हैं, तो उनके स्वामी तो ब्रह्मात्माएं हैं, तो उनके बराबर ही तो ये नहीं कर सकते। अरस चीज भी लीजिए सहुर में जिना अरस खाबंद का, परमधाम की वस्तुओं पर भी जरा विचार करके देखो। जिना अरस खाबंद का, तो जिनके स्वामी ये पूर्ण ब्रह्म परमात्मा है, तो वो वस्तुएं भी उनके स्वामी भी पूर्ण ब्रह्म परमात्मा ही है ना, इसलिए वस्तुएं भी छोटी तो नहीं है दुनिया के वस्तुओं के हिसाब से, तो, तो बहुत बड़ी है, क्योंकि इन अरस की एक कंकरी उड़ावे चौदह तबक। परमधाम की एक, परमधाम का एक कण है वो भी पूरी दुनिया की तुलना में तो विषय से उसके सामने पूरी दुनिया किसी काम की नहीं है। तो इस तरह से उड़ाने का तात्पर्य ऐसा है। तो वो एक कण आए और दुनिया उड़ करके चली जाएगी, ऐसा नहीं है। तो उनके एक कण के समक्ष तो दुनिया की कोई तुलना हो ही नहीं सकती है। इत बैठ झूठी जीमी में झूठी अकल झूठी जुबान, तो इस झूठी जीमी में बैठ करके और ये मिथ्या बुद्धि से और मिथ्या जुबान से अरस से चीज मुकर्रर क्यों हो वही। परमधाम की वस्तु किस तरह से बताई जा सकती है? मुकर्रर होना तो वो दृढ़ होना, तो सुनिश्चित करना, तो उनको हम कैसे निश्चित ऐसा ही है बोल सकते हैं। इसलिए परमधाम की कोई वस्तु ऐसा ही है बोल नहीं सकते। इसलिए उसमें वेदांत में इसको फल व्याप्ति और वृत्ति व्याप्ति का है। वृत्ति व्याप्ति हो सकती है, हम देख सकते हैं, अनुभव कर सकते हैं, किंतु वो ऐसे ही है ऐसा करके बोल नहीं सकते जैसे दुनिया में बोलते हैं। जो कायम अरस सुबान, वो तो अखंड परमधाम है, तो तो हमेशा अखंड ही है और पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का धाम है। अरस चीज ना आवे ना कलें तो क्यों आवे रूह मूरत। जब परमधाम की वस्तुएं ही हमारी बुद्धि में नहीं आ पाती है तो ब्रह्मात्माओं का स्वरूप कैसे हम समझ पाएंगे। जो ये भी ना आवे सौर में तो क्यों आवे हक सूरत। जब ब्रह्मात्माओं का स्वरूप भी हमारी बुद्धि में नहीं आएगा तो अक्षरातीत धामधनी का स्वरूप कैसे आ सकता है। एक रूहें और खिलौने देख ही तभी तफावत। तो यहाँ दुनिया में भी जरा इन दोनों में एक तरफ ब्रह्मा आत्माएं हैं, दूसरे तरफ उनके खिलौने हैं परमधाम की, परमधाम की सामग्री है। तो इसमें अंतर है। देख ही तभी तफावत सूरत कहा दी रूहें देख जो कहावे बाहे दत्त। तो ब्रह्मात्माएं तो कैसे हैं, हक हादि उनकी, उनके स्वरूप के अंगना है। देख जो कहावे बाहे दत्त, और वो तो अद्वैत भाव में ही है। तो ये वस्तुएं हैं उनके अंग होते हुए भी तो इस तरह से एकदम सीधा नहीं है, वो उपांग की तरह से है। बका चीज जो कायम तीन जरा न कबो नुकसान। परमधाम की वस्तुएं तो अखंड है, वो कभी नाश होने वाली नहीं है। जीती चीजें इन दुनिया में, दुनिया की सो सब फना निदान। और दुनिया की वस्तुएं तो या कोई भी वस्तु हो वो सब नाश होने वाली है।
जेती चीजें अरस की ना होए पुरानी कब परमधाम की तो सब वस्तुएं ना तो पुरानी होने वाली है ना कुछ बिगड़ने वाली है। नुकसान जरा न हो भाई ये लीजिए सहूर में सब, उसमें कोई नुकसान का मतलब नाश होने वाले नहीं है, ये निश्चित रूप से समझ लो। तो हक अरस है कया, इसलिए परमधाम को नित्य कहा है। है का तात्पर्य नित्य। ये चौदह तबका जरा नहीं, और ये चौदह लोक ये ब्रह्मांड है, ये तो इसका तो इसमें नित्यता लेश मात्र भी नहीं है, ये तो अनित्य है। तो जो नहीं सो है को क्या कहे, इसलिए जो अनित्य है वो नित्य को कैसे बता सकता है। ताथे आवत अन शब्द माहे, इसलिए दुनिया के शब्द में परमधाम का वर्णन नहीं हो सकता। जेती चीजें अरस की जोत इसका मीठी वान, परमधाम की जो भी वस्तु हैं तो वहाँ की वस्तुएं और उनकी ज्योति है, उनका प्रेम है, उनकी मीठी वाणी है, खूबी खुशबोए हक चाहे ल, तो उनकी खूबी विशेषता है, उनकी सुगंधी है, जैसे अक्षरातीत धामधनी चाहते हैं उस प्रकार से है। ता नजीक ना नुकसान, वहाँ तो अनित्यता तो नाश नश्वरता वहाँ दूर उसके नजीक आए, निकट आ ही नहीं सकती है, तो दूर दूर कहाँ है पता ही नहीं चलेगा। नूर और नूर तजल्ला कहे मोहम्मद दो मकान, रसूल ने नूर और नूर तजल्ला दो बात बताई है। दो सूरतें जुदी कही ताकि रूह अल्लाह दई पहचान, तो दोनों अलग अलग स्वरूप हैं ऐसा कहा, किंतु उसकी पहचान नहीं करवाई। तो सदगुरु श्री देवचंद्र जी महाराज ने उनकी पहचान करवाई। नाजुक नरम तेज ज्योत में सलू की शोभा मीठी जुबान, उनकी ज्योति में कोमलता भी है, मृदुता है, तो सौम्यपन है। सलू की शोभा मीठी जुबान, तो उनमें सुंदरता, शोभा, मीठी वाणी, सुंदर स्वरूप खुशबोए सो पूर्ण प्रेम सुभान, तो उनमें तो सारा जो भी सुगंधी है, जो कुछ भी है पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की है, इसलिए वो सब पूर्ण है। सोई स्वरूप है नूर का, सोई सूरत हादि जान, उसी प्रकार जैसे अक्षरातीत धामधनी का स्वरूप है ऐसा ही समझना चाहिए अक्षर ब्रह्म का भी और श्यामा जी का भी उसी प्रकार से नित्य स्वरूप है। रुए सूरत वाहिदत में ये पूर्ण इश्क परवान, तो ब्रह्मात्माएं भी ये अद्वैत, वो भी उनके अद्वैत स्वरूप के अंतर्गत ही हैं, इसलिए उनके अंदर भी पूरा पूरा प्रेम है, ब्रह्मात्माओं में कोई कमी नहीं है। हक सूरत अति सोनी दो जुगल किशोर, अक्षरातीत धामधनी के सूरत उनका स्वरूप है, अत्यंत सुंदर है।
और युगल किशोर श्री राजीव और श्यामा जी दोनों ही बड़े सुंदर हैं। गौर मुखाति सुंदर, ललित कोमलाति जोर, उनका मुखारविंद गौर है, ललित लालित्य कोमल है और इस प्रकार से सब प्रकार से कोमलता मृदुता इन सबसे परिपूर्ण है। तो अभी यहीं रखते हैं। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की।
ललित कोमल अति जोर।
ललिता कोमल अति जोरा,
हक सूरत अति सोहनी।
हक सूरताति सोहनी,
दो जुगल किशोर।
दो जुगल किशोरा,
गौर मुख अति सुंदर।
गौरा मुखाति सुंदर,
ललित कोमल अति जोरा।
ललिता कोमल अति जोर,
ललित कोमल अति जोरा।
ललिता कोमल अति जोर।
श्री कृष्ण कन्हैया लाल की, श्री निजानंद स्वामी की, श्री प्राणनाथ प्यारे की, shri5 navtanpuridham की जय। जगत गुरु आचार्य श्री एक सौ आठ Krishnamani ji Maharaj की जय।